हेलो गाइस, कैसे हैं आप सब। दोस्तों, आप लोग को यही बताना चाहता हूँ कि शाम के टाइम है, सब पक्षी अपने अपने हौसले की तलाश में जाते हैं, अपने अपने हौसले में जाते हैं। उसी हौसले में किसी एक कौआ ने, कौवे की शायद कोई चीज़ से एक्सीडेंट हो गया, वो गिर गया है। इसके चलते आप देख सकते हैं कितने सारे कौवे आ गए हैं। और ये जो लोकेशन दिख रहा है आपको, ये 4-5 कौवे हैं, इसी के ऊपर कौवा गिरा है दोस्तों। और इसी के चारों तरफ राउंडिंग लगाते हुए ये सब कौवा कितने शोक मना रहे हैं दोस्तों, आप देख सकते हैं। बहुत बुरा लगता है दोस्तों कि हम इंसान में भी ऐसा एकता नहीं है दोस्तों, जितना एकता इन लोगों में है। बहुत खुशी होती है देख के। बेजुबान है वो लोग, वो लोग बेजुबान है, वो लोग बोल नहीं सकते दोस्तों। और हम इंसानों को देखो कितना बदल चुका है ये दुनिया, कितना बदल चुका है दोस्तों। भगवान उस कौवे को आत्मा को शांति दे। आप देख सकते हैं कितने सारे कौवे आके यहाँ पे राउंडिंग लगा रहे हैं दोस्तों, शोक मना रहे हैं दोस्तों। ये देखने से क्या होगा, हमें सीखना चाहिए इस पक्षियों से, बेजुबान पक्षियों से सीखना चाहिए दोस्तों। कोई चीज़ से टकरा कर वो कौवा गिर गया है दोस्तों, और शायद उसका निधन भी हो गया है दोस्तों। आप देख सकते हैं उसी के तलाश में ये लोग सभी आए हैं और आकाश में पूरा कौवा ही कौवा दिख रहा है दोस्तों। मैं आपको जूम करके दिखाने की कोशिश कर रहा हूँ, लेकिन ये पक्षी जो है दोस्तों बेजुबान है। ये लोग भी क्या कर सकते हैं। इन लोगों को पंख दिए हैं भगवान, दो पैर दिए हैं, ये लोग उठा के तो नहीं लेके जा सकते दोस्तों। ये सब से हम लोग को सीखना चाहिए दोस्तों। ये लोग बेजुबान हैं। इसी लोकेशन पे वो कौवा गिरा है दोस्तों, इसी लोकेशन पे। और देखिए कम से कम 50 फुट के एरिया में ये लोग फैले हैं, चारों साइड से राउंडिंग लगा रहे हैं दोस्तों। कुछ कुछ प्रॉब्लम ये सेल टावर दिख रहा है, ये सेल टावर के भी वजह से भी होता है दोस्तों, रेडियेशन खींचने के कारण। आप भगवान करे इनकी आत्मा के शांति जरूर मिले। Thank you दोस्तों।